Hello friends, welcome to educational insight. दोस्तों, बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन उत्तर प्रदेश के जो परिषदीय विद्यालय हैं, वहाँ पे दोस्तों ज़िले के भीतर शिक्षकों का समायोजन होने जा रहा है। दोस्तों, इसे तबादला कम और समायोजन ज़्यादा कहेंगे, क्योंकि ये जो भी एडजस्टमेंट होना है वो वाकई जो आरटीई यानी राइट टू एजुकेशन एक्ट के नॉर्म्स को वायलेट किया गया है, उसी को एडजस्ट करना है। दोस्तों, आपने ये देखा होगा कि गत वर्ष कुछ शिक्षक पदों पे भर्ती हुई, अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्ती हुई या उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक की भर्ती हो, आपने ये पाया होगा कि जिस विद्यालय में ऑलरेडी शिक्षक थे वहाँ पे चार छः शिक्षक और चले गए, और जो विद्यालय डेफिसिट थे जहाँ पे शिक्षक नहीं थे वहाँ पे शिक्षक गए ही नहीं। दोस्तों, परिणाम ये हुआ कि ऑलरेडी जहाँ पे आरटीई का जो नॉर्म्स था वो पहले से ही फुलफिल्ड नहीं था, वहाँ पे ज़रूरत से ज़्यादा शिक्षक पहले से ही मौजूद थे, उनका एडजस्टमेंट होना चाहिए था। शिक्षक छात्र जो अनुपात है उसको बराबर करना चाहिए था, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं हुआ और परिणाम ये हुआ कि ऑलरेडी जहाँ पे शिक्षक शिक्षिका भाई बहन ज़्यादा थे वहाँ पे चार छः शिक्षक और चले गए। अब ये बात ज़मीन से लेकर के यानी धरातल से लेकर के शासन को संज्ञानित हो चुकी है। ऐसे विद्यालय जहाँ पे छात्रों का नामांकन बहुत ही ज़्यादा है, वहाँ पे मुश्किल से एक या दो शिक्षक शिक्षिका भाई बहन किसी परिस्थिति में, किसी परिस्थिति का मतलब दोस्तों ये है कि एक एक शिक्षक के ऊपर सौ सौ बच्चों का भार भी है, सौ नहीं तो पचास से सौ के बीच में भार है। कहीं कहीं ऐसे भी विद्यालय हैं और कहीं कहीं पे दोस्तों दहाई की संख्या में बच्चे भी नहीं हैं, लेकिन वहाँ दहाई की संख्या में शिक्षक शिक्षिका जरूर पहुँच गए। तो दोस्तों, सरप्लस जो शिक्षक हैं, जिन शिक्षक शिक्षिका भाई बहनों, जिन शिक्षक शिक्षिका भाई बहनों ने किन्हीं कारणों वश, यहाँ पे कारण क्योंकि कोई भी शिक्षक शिक्षिका इसके लिए जिम्मेवार नहीं है, ये जो व्यवस्था है जिसके तहत उनको स्कूल मिले हैं वो सरकारी प्रणाली की व्यवस्था थी, उसी के तहत उनको विद्यालयों में दोस्तों भेजा गया। उसके लिए वो शिक्षक शिक्षिका भी जिम्मेवार नहीं है, लेकिन सरकार ने अब दोस्तों पूरी की पूरी व्यवस्था को एडजस्टमेंट के माध्यम से, समायोजन के माध्यम से दुरुस्त करने का दोस्तों मन बना लिया है। आइए हम वीडियो में बात करते हैं आखिर कौन शिक्षक शिक्षिका भाई बहन हटेंगे। दोस्तों एक विद्यालय में न्यूनतम तीन अध्यापक होंगे। जो पत्र निर्गत हुआ है, जो शासन का आदेश आया है, उसका सार है, उसका एसेंस है, उसका क्रक्स है, उसका मर्म की हम बात कर रहे हैं कि एक विद्यालय में न्यूनतम तीन अध्यापक होंगे, जनपद के अंदर ही समायोजन होंगे, ट्रांसफ़र की भी संभावना बनी है। सरप्लस अध्यापकों के समायोजन में सबसे पहले वो सीनियर टीचर जिनके विद्यालय में कार्यभार ग्रहण करने से आरटीई 2009 के मानक में विचलन पैदा हुआ है का वरिष्ठ से कनिष्ठ के अवरोही क्रम में का ट्रांसफ़र या समायोजन होगा। सरप्लस शिक्षक वाले विद्यालय से जो विद्यालय में पहले आया था उससे पहले विकल्प मिलेगा, यानी पहले उसको डेफिसिट स्कूल में जाने का विकल्प मिलेगा। क्योंकि दोस्तों सरप्लस स्कूल में अगर आपका लिस्ट में नाम आ जाता है कि आप जिस विद्यालय में अभी शिक्षण कार्य कर रहे हैं उस विद्यालय में आप अतिरिक्त शिक्षक हैं, तो आपको दोस्तों वहाँ से हटना है, और हटना है तो डेफिसिट स्कूल जहाँ पे शिक्षक नहीं है वहाँ पे आपको जाना है। तो लिहाजा दोस्तों 25 विद्यालय आपको चुनने होंगे, उन्हीं में से आपको जाना होगा। उससे पहले विकल्प मिलेगा। पिछड़े ब्लॉकों से ट्रांसफ़र की संभावना नगण्य है, वहाँ सरप्लस शिक्षकों की संख्या पहले से ही नगण्य है। जो बहुत ही बैकवर्ड ब्लॉक्स हैं, सुदूरवर्ती ब्लॉक हैं दोस्तों, वहाँ पे ऑलरेडी शिक्षक नहीं है, तो वहाँ से कोई हटेगा नहीं, इसकी संभावना हटेगा या नहीं, इसकी संभावना दोस्तों कम है। शासनादेश पॉइंट एट की व्याख्या सरप्लस में चिन्हित शिक्षक ध्यान दीजिए। चिन्हित अर्थात जिनके पदस्थापन यानी आने से मानक का विचलन हुआ, यानी कनिष्ठ शिक्षकों को अवरोही क्रम में अर्थात डिसेंडिंग ऑर्डर में व्यवस्थित किया जाएगा। यानी कि जो पहले आया है वह सबसे ऊपर रखा जाएगा और फिर फिर ऊपर की ओर से सरप्लस वरिष्ठ शिक्षकों को रखते हुए लिस्ट बनेगी और लिस्ट में जो सबसे ऊपर है उनसे शुरुआत होगी समायोजन की। दोस्तों ये देखिए जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं अंतः जनपदीय समायोजन की जो प्रक्रिया है उसमें भी ये बात लिखी गई है। उसमें क्या बात लिखी गई है? उसमें लिखी गई है कि चिन्हित आवश्यकता से अधिक अध्यापक वाले विद्यालय सरप्लस में ऐसे अध्यापक अध्यापिका जिनका कार्यरत विद्यालय में पदस्थापन होने के कारण निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के मानकों का विचलन हुआ है, को उनको विद्यालय में कार्यभार ग्रहण करने की तिथि के अनुसार अवरोही क्रम में सूचीबद्ध कर निर्दिष्ट वेबसाइट पर प्रदर्शित किया जाएगा।
तो दोस्तों, सरप्लस अगर आप हैं, यानी ऑलरेडी वहाँ पे जिस विद्यालय में आप गए हो वहाँ पे शिक्षक, शिक्षकों की ज़रूरत नहीं थी, कोई रिक्त पद नहीं था, लेकिन सरकार की जो मशीनरी है उसमें कोई ना कोई आकलन सही नहीं था, कोई त्रुटि थी, जिसके चलते आपको वहाँ जाना पड़ा। सरकार संज्ञानित हो गई है कि कहीं ना कहीं भूल हुई है, कहीं ना कहीं किसी लेवल पे त्रुटि हुई है, चाहे वो तकनीकी स्तर पे हो चाहे मानवीय स्तर पे, भूल तो दोस्तों हो ही गई है। अब उस भूल को सुधारने के लिए समायोजन होना है। तो आवश्यकता से अधिक अध्यापक वाले विद्यालय से अध्यापक की आवश्यकता वाले विद्यालय डेफिसिट में शिक्षक विहीन एकल शिक्षक एवं एक ऐसे विद्यालय जहां पर दो या दो से अधिक शिक्षक कार्यरत हैं पर निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम के मान मानकों के अनुसार रिक्ति है में समायोजन की कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, एक शिक्षक हों या एक भी ना हो, शिक्षक विहीन विद्यालय हो, शिक्षक विहीन का मतलब शिक्षा मित्र अनुदेशक के भरोसे विद्यालय हो, या एकल शिक्षक या दो शिक्षक या दो से अधिक भी शिक्षक कार्यरत हैं लेकिन वहाँ बच्चे ज़्यादा हैं, तो आपको वहाँ पे जाने का विकल्प मिलेगा, वो स्कूल डेफिसिट स्कूल के रूप में दोस्तों माना जाएगा। शासनादेश पॉइंट एट की भी व्याख्या सरप्लस में चिन्हित शिक्षक ध्यान दीजिए। चिन्हित अर्थात जिनके पदस्थापन यानी आने से मानक का विचलन हुआ, यानी कनिष्ठ शिक्षकों को अवरोही क्रम में अर्थात डिसेंडिंग ऑर्डर में व्यवस्थित किया जाएगा, यानी जो पहले आया वह सबसे ऊपर रखा जाएगा, फिर ऊपर की ओर से सरप्लस वरिष्ठ शिक्षकों को रखते हुए लिस्ट बनेगी और लिस्ट में जो सबसे ऊपर है उनसे शुरुआत होगी समायोजन की, अर्थात सरप्लस चिन्हित शिक्षकों में फर्स्ट इन फर्स्ट आउट का सिद्धांत लागू होगा। जो पहले इन हुआ है, जो पहले विद्यालय में दोस्तों ज्वाइन किया है, वो अब इस समायोजन में आउट होगा, सबसे पहले आउट होगा, यानी सबसे पहले वो बाहर होगा। म्यूचुअल ट्रांसफ़र का कोई उल्लेख नहीं किया गया, बहरहाल म्यूचुअल ट्रांसफ़र होंगे, इसके लिए आप लोग अपने स्तर से मैच्योर टीचर सर, सर्च करते रहें। 30 अप्रैल 2022 की छात्र संख्या को समायोजन का आधार बनाया गया है। समायोजन प्रक्रिया में शिक्षा मित्र को आरटीई के तहत शिक्षक संख्या में नहीं जोड़ा जाएगा। पहले से ही दूरस्थ ब्लॉकों में कार्यरत शिक्षकों को निकटतम ब्लॉक ट्रांसफर की संभावना दोस्तों कम है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, चैनल पर कमेंट कर सकते हैं, अपने जैसे दोस्तों तक साझा भी कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.